दोस्तों, अगर आपका भी प्लानिंग है फ्यूचर में कोई Electric Scooter लेने का है, बट यार आपके दिमाग में क्वेश्चन है कि यार अच्छे सबसे हटके नए जनरेशन के Electric Scooter जिसमें रेंज सबसे अच्छी हो, नए जनरेशन के फीचर्स हो और एक बार Electric Scooter लेने के बाद आपको टेंशन फ्री रहना है, क्योंकि यार Electric Scooter के प्राइस बहुत ही ज्यादा हो चुके हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी वेस्ट टाइम। पांच नंबर पर Electric Scooter देखने को जो मिलती है गाइस वो है ब्रिस्क Electric Scooter, जो कि सबसे ज्यादा रेंज प्रोवाइड करने वाली Electric Scooter होने वाली है। सबसे पहले इन्होंने बोला है कि आपको जो है दो मॉडल देखने को मिलेंगे, बट सबसे हाईएस्ट रेंज जो इस Electric Scooter में देखने को मिलने वाली है 333 किलोमीटर की रेंज आपको वन चार्ज में देखने को मिलने वाली है। अभी इनका जो टेस्टिंग वगैरह पूरा कंप्लीट चल रहा है, बट ये एब्सोल्युटली 2023 में सबसे ज्यादा रेंज देने वाली Electric Scooter हो सकती है। फीचर्स की बात करें तो आपको डिस्प्ले वगैरह बड़ा मिलने वाला है। तो अगर आपको भी एक सबसे ज्यादा रेंज वाली Electric Scooter चाहिए फ्यूचर में नए जनरेशन की, तो ब्रिस्क Electric Scooter के लिए आप वेट कर सकते हो। ट्रिपल थ्री किलोमीटर की रेंज मिलने वाली है। और प्राइसिंग की बात करें एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग की, तो अराउंडली वन लाख फोर्टी थाउजेंड से लेकर जो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड तक आपको इसकी प्राइस देखने को मिल सकती है। बात करते हैं नेक्स्ट Electric Scooter के बारे में गाइज, वो जो है बहुत ही बड़ा ब्रांड इंडियन मार्केट में होने वाला है, क्योंकि इंडिया के बाहर ये ब्रांड जो है काफी पॉपुलर है, Gogoro electric. जी हाँ गाइज, Gogoro electric मतलब जैसे इंडिया में ओला इलेक्ट्रिक है, वैसे ही जो है Gogoro electric भी जो है बाहर की कंट्रीज में काफी पॉपुलर है। सबसे पहले फर्स्ट तो आपको रिमूवेबल battery पैक मिल जाती है, स्वैप battery टेक्नोलॉजी मिल जाता है। कुछ ही सेकंड में, मतलब छह सेकंड में आप इसकी battery चेंज करके फुल चार्ज वाली battery ले सकते हो। जैसे पेट्रोल पंप होते हैं वैसे इनके जो है चार्जिंग नेटवर्क, चार्जिंग स्टेशन देखने को मिलने वाले, वहां पर कुछ सेकंड में आप जो इसको चेंज करके अपनी रेंज जो है अपग्रेड कर सकते हो एंड आप जो है आपकी जर्नी आगे स्टार्ट कर सकते हो। तो ये कुछ सबसे बड़ा हटके जो है आपको पॉइंट मिलने वाला है, जो कि इंडियन मार्केट में गोगोरो लेकर आने वाला है। ओवरऑल इन्होंने बोला था कि हम जुलाई से जो है इंडियन मार्केट में अपने Electric Scooter अनवील करेंगे और अलग अलग रेंज के हिसाब से अलग अलग आपको मॉडल देखने को मिलने वाले, जिसकी ओला इलेक्ट्रिक है वैसे कुछ आपको मॉडल देखने को मिलेंगे। बट गाइज ये बात कंफर्म है कि जैसे ओला जो सक्सेसफुल इंडियन मार्केट में हो चुका है, वैसे ही आपको जो है गोगोरो भी Electric Scooter इंडियन मार्केट में सक्सेसफुल देखने को मिल सकता है। बात करें हम एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग के बारे में, तो गाइज देखो यार मेनली प्राइसिंग जो रहने वाली है वो कॉम्पिटिशन के हिसाब से रहने वाली है। इनको जो कॉम्पिटिशन में टक्कर देने के लिए ओला इलेक्ट्रिक ही है, तो ओला इलेक्ट्रिक के लिए गाइज ये खतरा हो सकता है। एक्सपेक्टिंग प्राइस ये रहने वाली कि ओला इलेक्ट्रिक के जो प्राइसिंग है उसके कम ही प्राइस में आपको ये Electric Scooter देखने को मिल सकती है। बात करते हैं नेक्स्ट Electric Scooter के बारे में, river indie. Guys river indie जो Electric Scooter है, सबसे पहले आपको कस्टमाइज लुक मिलने वाले, अलग अलग आप लुक में आप ले सकते हो, जिसकी भी रिक्वायरमेंट जो भी रहेगी उसके हिसाब से ले सकते हो। एल एफ battery मिलने वाली है, बहुत ही बड़ा बूट स्पेस मिलने वाला है। लेंथ वाइज वगैरह आपको जो Electric Scooter काफी बड़ी है, बल्कि Electric Scooter है। एंड प्राइसिंग की बात करें तो इन्होंने जो प्राइसिंग रखी है one lakh twenty five thousand rupees and अगस्त महीने से ये Electric Scooter की डिलीवरी चालू होने वाली है। अलग अलग स्टेट में भी ये इनकी डिलीवरी चालू जल्दी करने वाले हैं। तो अगर आपको एक बड़ी Electric Scooter चाहिए जिसमें आप जो है कुछ भी सामान वगैरह रख सकते हो, कुछ भी कस्टमाइज कर सकते हो आपके बिजनेस के अकॉर्डिंग, तो आप जो है river indie electric scooter के लिए वेट कर सकते हो। ये Electric scooter गाइस सबसे हटके लुक में मिलने वाली है। मतलब अगर आप रोड पर देखोगे इस Electric scooter को जाते टाइम तो हर टाइम जो आपको अलग Electric scooter का लुक दिखेगा, क्योंकि अलग अलग कस्टमर की रिक्वायरमेंट ये पूरी करने वाली है। तो अगर आपको भी ऐसी कुछ Electric scooter चाहिए फ्यूचर में तो इस Electric scooter की तरफ़ आप जा सकते हो। बात करते हैं नेक्स्ट Electric scooter के बारे में। दो नंबर पर देखने को मिल जाता है Rivot NX 100। सबसे मेनली जो हाईलाइट पॉइंट है इस Electric scooter का वेट करने के लिए, वो सबसे पहले रेंज मिलने वाली है ज्यादा, 280 किलोमीटर की रेंज मिलने वाली है, एल battery है, सबसे हटके कुछ नए फीचर्स मिलने वाले हैं। सबसे हटके नए फीचर्स मतलब आपको जो है dash camera front and rear में मिलने वाला है एंड और भी कई सारे फीचर्स इस Electric scooter में ऐड किए हैं। बात करें हम मेनली एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग के बारे में तो गाइस देखो यार ये Electric scooter लॉन्च के लिए रेडी है। कुछ ही वीक्स में आपको ये Electric scooter का लॉन्च इवेंट देखने को मिल सकता है। इन्होंने एक पोस्ट भी किया था, वहां पर इनका प्रोडक्ट जो है पूरी तरह से रेडी दिख रहा है। बात करें हम एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग की तो एक्सपेक्टिंग प्राइस जो रहने वाली है वन लाख थर्टी थाउजेंड लेकर जो है वन लाख फोर्टी थाउजेंड तक ये Electric scooter इंडियन मार्केट में आ सकती है। डिपेंड रहने वाला है प्रोडक्ट के ऊपर। तो दो प्रोडक्ट आपको देखने को मिलने वाले हैं, 150 किलोमीटर रेंज वाला एंड 280 किलोमीटर रेंज वाला मॉडल। तो जिसकी भी रिक्वायरमेंट रहेगी इस Electric scooter को परचेस कर सकता है। तो सीधा सीधा ये जो सिंपल को ये टक्कर देने वाला है। बात करते हैं यार नंबर वन ब्रांड के बारे में, जो यार 2023 में या 2024 के स्टार्टिंग में सबसे बड़ा प्लेयर होने वाला है honda electric. जी हाँ गाइस, honda electric मतलब काफी दिन से ये टेस्टिंग कर रहा है। 2023 के स्टार्टिंग में ही आने वाला था, बट गवर्नमेंट के नए गाइडलाइंस के हिसाब से इन्होंने थोड़ा लेट किया है, बट इन्होंने कंफर्म कर दिया है कि 2023 के एंडिंग तक आपको इसके अपडेट वगैरह देखने को मिल सकते हैं। बट हाँ, ये बात कंफर्म है कि होंडा जो है Activa based electric scooter Indian market में उतारने वाला है। तो अगर आपको भी एक होंडा की ट्रस्टेबल Electric scooter लेनी है जिसमें आपको स्वैप battery टेक्नोलॉजी देखने को मिलने वाला, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि Gogoro electric भी लेकर आने वाला है, वैसा ही कुछ जो होंडा भी बहुत सारे कंट्रीज पर ये काम कर रहा है। एंड गाइज आप यकीन नहीं करोगी, होंडा की जो battery है उसकी जो लाइफ है गाइज अप्रॉक्सली 10 साल तक आपको देखने को मिल सकती है। अगर आप स्वैप battery टेक्नोलॉजी लेते हो होंडा की तो भी आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। अगर आप स्कूटर के साथ भी battery लेते हो तो आप बोल सकते हो कि यार 10 साल तक तो चलने ही वाली है, क्योंकि होंडा जो है बाहर के कंट्रीज में काफी सक्सेसफुल हो चुका है। रिमूवेबल battery पैक मिलने वाला है, ट्रस्टेबल ब्रांड मिलने वाला है एंड सबसे ज्यादा battery की लाइफ भी देखने को मिलने वाली है। तो आप नो टेंशन रह सकते हो। प्राइसिंग की बात करें गाइस तो आप बोल सकते हो कि जो बड़े बड़े इनके ब्रांड है जैसे कि बजाज हो गया, टीवीएस हो गया एंड हीरो मोटोकॉर्प हो गया, तो उसके प्राइसिंग के अप्रोक्सली देखने को मिलेगी। जो एक्सपेक्टिंग प्राइस हम कर रहे हैं वन लाख थर्टी फाइव थाउजेंड से लेकर जो वन लाख फोर्टी थाउजेंड तक आपको इसकी एक्सपेक्टिंग प्राइस रह सकती है। सो गाइस ये थे कुछ पांच Electric scooter जो कि एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली अगर आप लेने का प्लान कर रहे हो तो इन पांचों में से कोई भी ले सकते हो। सो गाइस इन पांचों में से आपको कौन सी अच्छी लगी कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताइए और ऐसे इंटरेस्टिंग कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल करना भी ना भूलिए।